Good morning children, now you know how to find LCM by writing actual multiples of number. Good morning बच्चों, आप जानते हैं कि किसी भी number के actual multiples लिखकर LCM हम कैसे निकालते हैं? Let's learn how to find LCM using shortcut division method. आज हम देखेंगे कि shortcut division method से LCM कैसे निकाला जाता है? I have numbers 4, 6 and 3. मेरे आप पास यहाँ पर 3 number हैं. इनका हमें LCM निकालना है by the shortcut division method. First, we write the numbers in a row separated by coma. इनको हम एक row में लिख लेंगे और comas की दोरें इनको अलग-अलग कर लेंगे. बीच में हम को माज लगा देंगे जिसे हमें पता चल जाएगा कि 4 is separate, 6 is separate and 3 is separate. अब इनको divide करने के लिए सबसे पहले हमें एक least prime number लेना है. जो या तो इन तीनों number को divide करें, या किसी 2 को divide करें, या किसी 1 number को इनमें से divide करें. Least prime number होता है 2. तो मैंने यहां लिखा है 2. 4 को जब हम 2 से divide करेंगे, तो question क्या आता है 2. 2, 2, 2s are 4. तो मैंने यहां 4 की निचे लिख दिया 2. नेक्स यहां पे comma, end. अब 6 को वापिस हम 2 से divide करेंगे, तो आएगा question 3. तो मैंने यहां लिख दिया 3. नेक्स कोमा, 3 is not divisible by 2. 3 जो है 2 से divide नहीं होगा, तो ताइज. राइज है, as it is 3 को हम ऐसे कैसे लिख देंगे. नेक्स यहां हमारे पास हो जाएगे, 2, 3, 3. अब हमें वापिस ही करना है कि हमें एक least prime number लेना है. अगें हम क्या लेंगे? 2. 2 को हम 2 से divide करेंगे, आएगा यहां 1. 3 divisible नहीं होगा, तो हम यहां लिख लेंगे. 3 वापिस divisible नहीं है 2 से, तो हम इसको वापिस ऐसे कैसे लिख लेंगे. अब जहां 1 आजाता है, तो उसको तो हमें डिवाइट करना ही नहीं है. अब हमें 3 हो 3. तो 3 किसकी टेबल में आता है, कौन सा ऐसा लिस प्राइम नमबर है, इसकी टेबल में 3 आएगा, इट इस 3. 3 की टेबल में 3 आता है. 1 को तो हम आज़ी लिख देगे, 3 को 3 से डिवाइट करेंगे 1, तो इस तरह से हमें यहां पर लिस प्राइम नमबर से लिखे आगे की तरफ पढ़ना है, 2, 2, 3, 2, 2, 3. तो यहां पर हमने इसके डिवाइजर है, यहां लिख देगे, हमको LCM कैसे निकालेंगे? यहां पर हम इसको ऐसे प्रोड़क्ट के रूप में लिख देंगे LCM is the product of all prime divisors यह जो भी divisors कहां लिखें इनको हम प्रोड़क्ट के रूप में लिख देंगे 2 multiply 2 multiply 3 2 multiply by 2 4 3 quesities लिख देंगे 4 3s are 12 तो 4, 6 and 3 का LCM क्या होगा 12 होगा 12 ऐसे digit है जो तीनों की टेबल में सबसे पहले आएगी common next next example हमारे पास 12, 48 and 60 अगेर यहां पर भी हमें least prime number देखना है जो या तो तीनों को divide करें या किसी 2 को divide करें या किसी 1 को divide करें तो क्योंकि यहां पर तीनों जो है वो even number है तो यह तीनों की किसी divide हो जाएंगे 2 से 12 को हम 2 से divide करेंगे question आएगा 6 48 48 बड़ी डिजिट है इसलिए हम इसको या पर लिखके से divide करके देख लेंगे divide करेंगे तो क्या आएगा 24 तो question क्या आएगा 24 यह question इसको हम का लिख देंगे 48 के नीचे तो इस तरह से जो बड़ी डिजिट होगे इसको हम अलग से divide करके देख सकते है 60 को again 2 से divide करेंगे तो आएगा 30 तो इस तरह से next क्या जाएगा हमारे पास 6 24 and 30 again हमें least prime number देखना है again 2 6 is divisible by 2 and question is 3 6 को divide करेंगे 2 से तो question आएगा 3 24 को divide करेंगे 2 से question आएगा 12 30 को divide करेंगे 2 से तो question आएगा 15 तो इस तरह से हमने यह लिख दिया next हमारे पास क्या गया 3 12 and 15 again क्योंके इन तीनों में अभी एक number even number 12 तो least prime number हम वापिस से कौन सा लेंगे 2 3 2 की table में नहीं आता है यहां पर लिख दिया हम 6 15 डिवाइड नहीं होगा तो इसको भी हम ऐसे कैसी लिख देंगे again हम लिख देंगे 2 3 3 is not divisible by 2 right here as it is 6 is divisible by 2 and question is 3 6 दो है 2 से डिवाइड हो जाएगा question क्या आएगा 3 तो यहां लिख देंगे 3 15 का मैं इस लिख देंगे क्योंकि 15 टू से डिवाइड नहीं होगा अब हमारे पास आया 3 3 & 15 अब लीस प्राइम नंबर हम कौन सा लेंगे 3 क्योंकि 3 किसी डिविजिबल होगा 3 से 2 से डिविजिबल होगी नहीं सकता है तो यहां लिखा हम ले 3 3 1 0 3 3 3 1 0 3 5 से क्योंकि 2 & 3 दोनों से यह 5 डिवाइड नहीं होगा जिसलिए हम आगे बढ़ेंगे 2 & 3 से तो नेक्स प्राइम नंबर क्या होगा 5 तो हम यहां पे 5 से डिवाइड करेंगे so we continue to divide until we get the question of all the numbers as 1 हमें तब तक इन numbers को डिवाइड करना है जब तक सारे number को question क्या नहीं आ जाए 1 1 1 और जैसे 1 आ जाए divide करने का काम खतम करना है come to the next step अब इसके ज़िवाइजर्स यह ज़िवाइजर्स यह ज़िवाइजर्स यह फैक्टर्स से income ऐसे product के रूप में लिखेंगे 2 multiply by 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 3 multiply by 5 2 है 4 time तो 4 time उनको लिख दिया हो 3 and 5 2 2s are 4 2 2s are 4 3 5s are 15 next अब इन दोनों का multiply करेंगे 4 4s are 16 15 as it is 16 and 15 को जब हम multiply करेंगे तो answer आएगा 240 तो इस तरह से 12 48 and 60 का L seem क्या होगा 240 240 240 एक ऐसा नमबर है जिन तीनों की टेपल में सबसे पहले कौमान आएगा so children's that's all for now करेंगे झाल झाल